अब उसको बढ़ा करके 15 मई तक बंद रखा जाएगा सभी सिनेमा हॉल, मॉल, क्लब, जिम, पार्क एबं उध्यान को पूरी तरह से बंद कर दिये जाएगा और उसके बाद जो हमारे जो सरकारी और गर सरकारी कारियाले अब उसके बारे में वेकाज बिरने लिया गया है जैसे हिल्थ वगरा को छोड़ करके उन सब चीज़ों करें जो इसेंसियल सर्विस है जो उसकी बात हम नहीं कह रहे है बाकी जितनी सिवाएं उसके लिए जो किया गया था तो अब उसको कर दिया गया है घटा करके जो छे बज़े तक खाउसको घटा करके पांच बज़े तक कर दिया गया है नौ बज़े से ले करके सुबह पांच बज़े तक नाइट कर्फ्यू लागू रहेगा पूरे बिहार में हर जगा पर नाइट कर्फ्यू लागू रहेगा साम रात में नौ बज़े से ले करके सुबह के पांच बज़े तक यह एक निरने हो गया है और सभी दुकाने पतिस तक कम करके 6 बजे तक उसको अब खुला रहेगा, 6 बजे के बाब उखुला नहीं रहेगा, जो रेस्टोरेंट है, धाबा है, भोजनाले में बैट कर खाना प्रतिबंधित रहेगा, इन सब जग्मों पर, लेकिन फोन डेलिबरी एबं टेक अवे सर्विस का संचालम, 9 बजे रात तक उस सब लोगों के हां पहुचाना हो, कोई वहां से ले जाना हो, लेकिन वहां बैट करके खाना नहीं, जो जितने भी सभी धार्मी के स्थान जो थे, वो जो 30 अप्रिल तक बंद थे, जो हम लोग ने पहले तय किया था इसके मामले, इनके मामले में, सभी प्रकार क सब धर्मों के सब असिस्थलों को जो किया गया था 30 अप्रिल तक उसको अपढ़ा करके 15 मई 2021 तक बंद रखने का ही फैसला किया गया है, सारजनिक इस्थलों पर किसी भी प्रकार के आयोजन पर सरकारी वं नीजी पर रोख रहेगी, लेकिन जो दफन है या दास अंसकार है या पूजा है, उस पर ये लागू नहीं है, वो तो सौभाविक चीज है कि दफन हो, दास अंसकार हो, विवा हो, स्राद हो, तो इन सब चीजों के लिए तो सब लोगों को करना उनकी एक जिम्मेवारी होती है, उसको छोड़ करके बाकी जितने सारजनिक इस्थलों पर किस साथ के कारिक्रम के लिए, तो उसमें जो हम लोगों ने किया हुआ था पहले, कि जो भी करेंगे दफन और दास अंसकार के लिए पचास का किया गया था पहले, अब उसको घटा करके पचीज, दफन और दास अंसकार हों पचीज से जादे मत करें, और फिर जो साधी और और किनी को कुछ मालूम नहीं है इसका बहुत रुकसान होगा इसलिए इन दोनों के बारे में यवी निने लिया गया है और इसके बाद दिन के समय भीड भाड भरे इलाके एवं सब्जी मंडी में भीड में कमी करने के लिए जिला पदाधिकारी बाजार एवं सब्जी मंडीयों को सिलसलेवार ढंग से स्टेगर्ड मैनर नए स्थलों पर फोलने की विवस्था करें वहाँ पर नहीं जहाँ है विवार होती है अलग जगह पर उनको सुनिश्चित कराएंगे कि आप यहाँ पर फोलिए यहाँ पर रहिए एक यह भी विवस्था करने का किया गया और जिला प्रिसासन द्वारा आप सक्ता नुसार नगर छित्रों एवं प्रखंड मुक्षालियों में धारा 144 का प्रियोग कर अनावस्यक भीर को नियंतित करने होती है नियमा नुसार वो कारवाई करेंगे यानि एक तब बिल्कुल 144 लागों करने के लिए हर जिला प्रिसासन को अधिकार दे दिया गया है कि आवस्यक्ता नुसार जहां कहीं भी हो वो अपना 144 की धारा लगाएंगे यह भी निर्ने ले लिया गया तो एक जो अभी के वारे में जो निर्ने हो गया है जिसकी जानकारी हम लोगों ने दे दिये और यह सब जो है जितने प्रतिबंद लगाएंगे हैं इसके अलावे जैसे आवस्यक्त सेवाओं पर किसी प्रकार का प्रतिबंद नहीं है जैसे परिवहन, बैंकिंग, डाग, स्वास्त एवं इससे संबंधित सेवाओं फायर, पुलिस, एंबुलिन्स आदी पर किसी प्रकार का प्रतिबंद नहीं छूट रहेगी और यी कॉमर्स की गतिविदियों, गतिविदियां उससे संबंधित प्रतिस्थान भी इस प्रतिबंद से मुक्त रहेंगे अंतर जिला एवं अंतर राजिये सार्धनिक परिवहनों पर कोई रोक नहीं होगा यानि परिवहन के बारे में जो कहा और निर्मान कारियों एवं और दोगिक प्रतिस्थानों पर भी किसी भी प्रिकार का प्रतिबंद नहीं रहेगा, लेकिन बाट की सब चीजों के बारे में बता दिया गया है, कारियाले के बारे में, जुगान के बारे में, किन किन चीजों को प्रतिबंदित करना है, किस चीजों को पुला रखना है, कितने बजे तक चलेगा, कारियाले कितन पूरे तोर पर सब्देवे के लिए लागू करने का निर्ने ले लिया गया है, तो हम लोगों ने अभी ये किया है, और जैसा कि मैंने सुरू में कहा, कि हम लोगों ने इसके लिए इतनी विस्तृत रूप से आज चर्चा की है, और सब लोगों का जो सुझाव कल भी आया, सब को देखते हुए, सब लोगों को ही सुझाव दिया है, प्रतित दिन एक एक चीज़ पर सक्रिये रहेंगे और उसको देखते हुए, आगे भी इसके बारे में जो कुछ भी करना होगा, फिर उसके बारे में करेंगे, और किसी भी प्रकार का दवा का या उक्सीजन का कोई दिक्कत ही आएगी, इसके लिए सब तरह के प्रबंध का इसके लिए जो कुछ भी करना है, किया जाएगा, बाहर से भी आएगे, उनको काम देने के लिए भी जो करना पड़ेगा, हम लोग उसमें मदद करेगे, हर तरह स तो तो, जूमारे जितने चिकर्सक हैं और चिकर्सास से भी जितने सब लोग हैं चिकर्साद चुड़े हो颁ँए सब लोग, उनको जैसा पहले कह दिया गया है, हम लोग एक महींचे का, और अत्रिकवि उनको तन्हा Howda, जैंगे, यह सभ निर्ने ले लिया है, लेकिन एक ए झीचित प्लॉग